अभी बजट का जितनों हो रहा था तो ये बजट किसके लिए बना है ये हम दों को समझता जलूरी है बजट बनाते समय क्या समाज के गरीब बरत का ध्यान रखा गया क्या समाज के पिछणों का अदलितों का ख्याल रखा गया क्या इस बजट में आम आदमी की कोई चिंता है अगर आपकों में बजट को देखेंगे तो ये बजट इस देश के लोगों को निरास करने वाला बजट है एक ऐसा बजट जिसमें युवाओं के रोजगार के बारे में कुछ नहीं का गया एक ऐसा बजट जिसमें महिलाओं की सुरक्षा के बारे में कुछ नहीं का गया एक ऐसा बजट जिसमें किसाम की आमदरी दोगुना कैसे हो जाएगी दोजार वाइस सर्क इसके बारे में कोई चर्चा नहीं की गई देश के अंदर महगाई क्रम कैसे होगी टैक्स में कैसे राहत बिलेगा इसके बारे में कोई चर्चा नहीं की गई करमचारी वर्ब को अमीद थी कि साइब उनका स्लैप पढ़ाया जाया उसके बारे में कोई बात चीप नहीं की गए सीनियर सेटिजन्स को अमीद थी कि साइब उनके लिए कोई योजना सर्कार दे कराएगी उसके बारे में कोई बात नहीं की गए जवान की शहादत पर वोट तो मांगते हैं वाजपा के लोग लेकिन डिसेबल पेंसन के ओपर भी टैक्स लगाने का काम इस सरकार ने किया है ये इस बजट की सच्चाई है और बजट में धाई सो करूम तक जो पहले अपना व्यापात करने वाले बड़े बड़े पूजी प चांसो करूम रुपे उस सीमा को पर दिया है इस बजट में साथ संखेत दिया गया कि देश की सरकारी कंपणियों को बंद करने की सरकार की होजना है पीएसी उस को बंद करने की होजना है एरेडिया को बंद करने की होजना है रेल्वे के लिजी करन की होजना है यानि सरकार जब खतम हो जाएंगे तो आपकी जो आरक्षण की लगाई है तो अपने आप खतम होगे हैं फिर किस बात के लिए आरक्षण हो सब जब मिली हाथों में चला जाएगा तो जो उनकी मूल मुंसा है और जब 10% आरक्षण सवर्णों का लेकर आए पार्लेमेंट के अंदर मैं अपने साथों से हाँ जो जो के समझा रहा था कि एक शुरुआते समझिये खतरनाफ शुरुआते समझिये उससमें कोई समझने के लिए तयाब नहीं हुआ यह वो पार्टी है जिसने 90 साल तक और यह सच है कि 90 बरसों तक आरेसेस का कोई भी प्रम तलित और पिछवा आख तक नहीं हुआ इस सच्चाइशा को भी मोड़ता है आज इनके राजियों के अंदर क्या होगा रहा है कल जौन पूर में तीन दलितों को नंगा करके पीचा गया है क्या हो रहा है अगर मिटे मील बनाने वाली कोई महिला तलित समाथ से उसका खाना पूरा का पूरा गाल रखा होगा है हम बड़ी बड़ी बाते करते हैं हिंदुस्तान की आयादी के बहत्तर साल हो गया है अगर इस देश के बाबा साहर भीम राम वेट करके संभिधान की मूल होना को अगर हम लागू करवाने में नाक्राम है फिर हमको बड़ी बड़ी बा और जिन लोगों को आवाज इखानी की में नाम लें वो नहीं लोगा उन्दमों को लोग भी खामोस रहे दुर्भाते हैं और हुआ क्या कि संकार अपना प्रोड़क्ट बेचने के मामने में माही है कोई भी काम ये लोग करते हैं इसको प्रचारिक इस तरीके से करते हैं आपको बहुत बड़ी सवगात देने जा रहे हैं कि कहले के साथ GST लेक्या है वन मेंसर वन टैक्स हिंदुस्तान के लोगों तुमको आजा दी देगे रापको बारा बड़े लता मंगेस करका दाना सुनिये अमिटा बचल को देखिए पूरा संसा निकठा हुआ है जी एस्टी पास हो रहा है वन मेंसर वन टैक्स पांच परसेंट का टैक्स बढ़ाके बाइस परसेंट कर दिया गया टैक्स बढ़ाने का आप से जस्ट बनवा दिया गया आप उप्तारी को दिया रहे टैक्स बढ़ना प्रकार कोई शेर सार नहीं कर रहे हैं और जस्ट परसेंट आरक्ष्ण और सब्सक्राइब को देख आप लोग भी ठामोज रहे चुक्रें बोले हरावें दो दो ठीक बात करता है अरे तो 50% आरक्ष्ण था उसमें जिन तर्टों और पुछ्छों को अस्थान मिलता था उस आरक्ष्ण की विवस्ता लागू कर दी आप लोगो सब्सक्राइब को और वहां क्या किया उसमें भी क्या खेल किया तो आज रात की सीमा तक 10% आरक्ष्ण तो पंचान में प्रदिश्ट जो सबर्ण है वो दर्च लेके और तो आज रात की उपर के आपने वारे सब्ण है यानि जो मोदी जी के मित्रों की सुची में आते हैं उनको पांच परसेंट को 40 परसेंट गजल के देख्टी करें और इतना में खेल हो गया हमको पार्लेमेंट में चिलाते रहें लेकिन कोई सुनवाई ने इक बास हो हुए संबिल्हान के साथ देश के संबिल्हान की मूल भावना के साथ ये सरकार जिस प्रकार का फिल्वार कर रही है मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आजादी के 75 सालों में इतना मजाद देश के संबिल्हान के साथ नहीं हो आँगा जितना फार्टी अंका पार्टी की और इंडि और आज उस देश के सरवोच लोगतंक के सरवोच मंदिल में क्या हो रहा है कोई कहा रहा है जैस सिरी राम कोई कहा रहा है जैमाकानी कोई कहारा राधे राधे मैं आप लोगों के सामने बड़ी बिनमर्ता पुर्व कहना चाहता हूं इन नारों से कुछ लोग खुस हो सकते हैं लेकि देश का संविधान नहीं बचेगा ये लोगतंक का मंदिल जो है ये बाबा साहथ धीमराओं अम्बेट करके संविधान के लिए है ये जैसे राम और अ क्या नित्या होंगी इस देश के अजिवास्यों के लिए क्या नित्या होंगी इस देश के पिछलों के लिए क्या नित्या होंगी इस देश के पिछलों के लिए क्या नित्या होंगी इस देश के अल्वसंच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् सब्सक्राइब करें पचास लाख करोड रूपए रेल्वेक इंफरस्टुक्चर डिबलक्मेंट पर चाहिए इसलिए हम उसको पीपी मॉडल के तहर्र डिबलक करें के मुडल क्या है सब्सक्राइब कर ऐसके बाद पचास को लक्रावि कि अपनेदा उसके बात और तो तो पीपी मॉडल ये हैं कि सब कुछ लीजी हातों में चला जाएगा और वह पैसा आप से वसुलेगा है सब्सक्राइब प्रेट में रेलबे स्टेशन में रेलवे के नीजी करण की प्रकृत्ट पर लगए अगर पीस की देवस्ता है रहा गता बहुए लाग मिनता है वह खता हुए तो यह बड़ी दो जना इस बात को समझना पड़ेगा और सबस्कें भी भार चलियुक्त वह सकते हैं कि पांच लाख दिल्पन हजार रुपे का कर दिया मोदी जी की सरकारति विछले पांच साव में अब तक मिलाके पांच लाख तिल्पन हजार करोन रुपेजा दर्जा चंद मूजी पत्यों का मांग किया है इतना पांच लाग दिश्वा लगा है और अगरेजिंग उसको बोलेते हैं यह तो एंपिये हो गया इंपिये हो गया आठ लाख पच्पन हजार करोन का एंपिये है नौन परफॉर्मिंग एसे यह बैंकों में पैसा पिसका जमा है इस देश के कर्मचारी का पैसा है किसान का पैसा है मजदूर का पैसा है आम आतनी का पैसा है पैसे को उखाके तुम अडानी को देते हो अंबानी को देते हो नीरो मोदी को देते हो मेहुचाउक्सी को देते हो पीजे माल्या को देते हो लली को देते हो और व खुरींगे आपका यंप्या नहीं है तो आपके यह ही लोगा आपके ही हम घ्रीब है हमें दो लान ता तक्ज़ा लिया था सरकार हमें माम पर दो कहें नहीं तुम्हारी को ताह्सील में भी फोटो लगेगी ग़ों में भी फोटो लगेगी गाहं पे भी चिची चिपका दिजाएगी और कालर प्ड़कर तुमको तैसील के हमालाद पे बन्दन चब लिया जाएगा तुमको अधिजी की सरकार कहती है जो कि नो हजार का करद्जार होगे तो हमालात में डाल दिया जाएगा नो हजार करों का पर जारोगे तो जहाद को बैखा कर भी जे भालिया की तरफ हम्तुर लंड़ दो को छोड़ दिया जाएगा फ़ें विए कैंगे एए किसके लिए और तो सब्सक्राइब कर मुझे मैं और इस वा together कि नौक री आउट सोर्सिंग सेद्ग पफरीन में आउट सोर्सिंग लितिक की नौकरी आउटसोर्स याने शेतले भीी संसारी करिमी आपके लिए नौतरी की कहां कहीं भी लिटिक से लेकर और स्थिक्योर्टी गाज तक में जो भी संभावनाय है सब खतन करूंदी जी हांपों को देते हैं यह जो बड़ी मचली छोटी मचली को खाने की जो नीती है इसके बारे में अगर हमें आपने नहीं सोचा तो निश्चित रूप से जरूरत इस बात की है किया रुमुदों को राजबी के केंडर में लाए जाए जो रहों में नहीं पना फैसे आपके खाते में नहीं आए जो आपके पैसे जमा थे घरों में आपने लखे थे 1500 के नोट मोदी जी निकाम माता हूं महनों संदूत में जो आपने 1500 की नोट रखी है वो काला जा है उसको निकालते बैट पर जबाते हैं सो जिन्दगिया लाइन में लगके खतम हो गई और अगर को इस पर सवाल करते हैं हम जैसे लोग तो कहते हैं कि आप रता ही सेना पर जवान मर्ला आप लाइन में लगके रास्टवाद नहीं कर सकते एक तो रास्टवाद का एक बाभूत है जिसको भाजपाई डिफाइन करते यह कौंसे लोगे जो रास्टवाद की बात करते हैं वो लोग जिन्होंने 42 के आंगोनने अग्रेजियों का साथ लिया वो रास्टवाद की बात करते हैं जिन्होंने अभी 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 को सहीत मांगे लिए पीडिपी के साथ मिलके सरकार बनाई जिन्होंने पठान को हमको किसी से रास्त्तवाद और तेज्वक्ति का प्रहाण भुक्तर में specific हमको हमारा हट्च चाहिए इनी चरूर ने जो है हमारी उसको पूरा करो यह नकली नारों नियुद भी ना कि हिंदु के नाम पे मुसल्वान कोथ कि नाम हें चोक केते हैं मोजी जी कहते हैं हम तो सबसे हैं कि मोजी जी कब सामिल हुए पिछले में मादू जास है जब मुख्यमंत्री बने तो उन्हों ने अपनी जाती को आज पिछला में मोस्त बैट पढ़ने सामिल करते हैं अब वो पिछले होते हैं तो कल को कि योगी बाबा आगे कौंसा परवारोत्त प्रवारी को समझेरी पाएंगे कि हमी सबसे पिछले और हमी सबसे जली कर दिया तो मैं सिते हैं कि मुऩव को लाजियंदी के केंडर में लाजा पड़ेगा एबीyes तुमख सॉर्क्राइमज अध्यृष या नाधि वियूर्टान के तंद्रा लाध और हमा चीओ आप में पतीवे भाख चालिस उन्खेश्ट पृटरूर पेडे मे और पेट्रोल 450 रुपए में हो जाएगा लेकिन हिंदुस्तान ने देखा कि 300 रुपए किलो दाल भी की 200 रुपए किलो टमाटर भी का 45 रुपए लीडर पेटोर भी का महदाई आस्मा जो गई लेकिन चुनाओं में वो बुद्दा नहीं चुनाओं में 12 फोटा आ जाता है चुनाओं में किस ताम करने गाए हिए हम से मिलकर एक नया हिंदुस्तान नहीं हिस नए हिंदुस्तान में मार पीट के शिक्षा दी जा रहे है पाइसा खुब सूरत लिजबा लुप आप में एक्ता वाला हिंदुस्तान जहां पर सभी जाती धरम के लोग एक साथ मिलकर रह सकें सम्मान की जिंदगी जी सकें एक ऐसा हिंदुस्तान बनाने के लिए हम सब संकल्पत हैं और जो भी सुझाओ आपके संद्शन के मात्यम से संसे विलेगा राज सब्सक्राव में उसको उठाने के लिए कुसमत्र पर अपनी बात किने के लिए हमेशा साथ सब्सक्राइब अरदे बहुत और भांप सब्सक्राइब ऐसा सबस्क्राइब आए तो झाल झाल